हेलो दोस्तों, मैं जी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Jeet For You पर। आज के इस वीडियो में देखें पार्ट 19 जड़ों का जाल, कक्षा चार की पर्यावरण अध्ययन एटग्रेड वर्कबुक पुस्तिका 2023-24 को अपन सॉल्व कर रहे हैं। तो इसमें अपन 19 पार्ट को आज सॉल्व करेंगे। अपन ने एक से लेकर 18 तक पूरे पार्टों को सॉल्व कर लिया। उसकी प्लेलिस्ट मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है ना। तो चलिए सबसे पहले अपन क्या करते हैं, पाठ को पूरा करने से पहले, क्वेश्चन पे जाने से पहले अपन भूमिका को पढ़ते हैं ताकि अपन को आंसर्स अच्छे से समझ में आ सके। तो इस वीडियो में भी अपन यही कार्य करेंगे। चलिए इसको पढ़ लेते हैं। जैसे मुस्कान को बागवानी करने का बहुत शौक था, उसके पर उसे पेड़ पौधों के बारे में जानकारी नहीं थी। उसने अपनी टीचर को समस्या बताई। टीचर ने उसे पास के ही एक बगीचे में ले गई। वहां पर माली रामू काका काम कर रहे थे। रामू काका ने उन्हें पेड़ पौधों की बहुत सी जानकारी बताई, जैसे घास की जड़ों बहुत गहरी होती हैं और आसानी से नहीं उखाड़ सकते हैं, बरगद की जड़ें लटकती हैं, कई जड़ों को हम खाते भी हैं जैसे गाजर, मूली। रामू काका ने उसे बताया कि किस किस पौधे की किन पानी की खाद की आवश्यकता को कौन से पौधे किस मौसम में उगते हैं, साथ ही उसकी देखभाल कैसे करनी चाहिए। वापस आकर मुस्कान बहुत खुश थी। उसने पता था कि बागवानी कैसी करनी है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर अपने क्या है, अभ्यास प्रश्न स्टार्ट हो गए। अभ्यास प्रश्न में सबसे पहले अपना बहुविकल्पीय है, जिसमें सही विकल्प होते हैं, जिसको अपन बोलते हैं सही विकल्प चुनकर लिखिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर अपन सही विकल्प चुनकर लिखना है, जैसे बीज के अंकुरण होने तक और तना व जड़ बनने तक के लिए आवश्यक है। क्या क्या आवश्यक है? हवा, सूर्य का प्रकाश, पानी, ये तीनों चीजें आवश्यक है। तो अपन लिख देंगे उपरोक्त सभी। मूली एक जड़ है, मूली क्या है? एक जड़ है, तो यहाँ पर लिख देंगे जड़ है, ठीक है ना। पेड़ों की पत्तियों को पानी कहाँ से मिलता है? मिट्टी व जड़ों से। सीधी सीधी बात है, पेड़ों की पत्तियों को पानी कहाँ से मिलेगा? मिट्टी और जड़ों से, ठीक है। आगे यहाँ पर देखिए अति लघु प्रश्न दिए गए हैं। आपके शहरी में कौन कौन सी चीजें हमेशा बढ़ती हैं, मतलब शरीर में। तो देखिए हमारे शरीर में बाल, नाखून हमेशा बढ़ते रहते हैं। आप देखिए हफ्ते भर में नाखून कटवाते हैं, महीने भर में बाल कटवाते रहते हैं। तो देखिए बाल और नाखून हमेशा अपने शरीर में बढ़ते रहते हैं। ओके, आगे चलिए। पेड़ों के सभी भागों में पानी कैसे पहुंचता है? पेड़ों के सभी भागों में पानी जड़ों द्वारा पहुंचता है। किसके द्वारा पहुंचता है? जड़ों के द्वारा। अपन ने देखा था वहां पर, ठीक है ना। मटर, लौकी, करेला और कद्दू की बेल कैसी होती है? मटर, लौकी, करेला और कद्दू की बेल आसानी से टूट जाती है क्योंकि वो कमजोर होती है, ठीक है ना। और तो आपने देखा था कि घास की जड़ें बहुत गहराई तक जाती हैं, इसलिए वो उखाड़ी नहीं जा सकती, है ना।
आगे चलिए, लघुत्तरीय प्रश्न है अपने। ऑस्ट्रेलिया इलाके में रहने वाले लोग रेगिस्तानी ओक एक तरह का पेड़ है के तने से पानी कैसे निकाल लेते हैं? देखिए, ऑस्ट्रेलिया के लोग रेगिस्तानी ओक पेड़ के तने से पानी पतला पाइप डालकर निकाल लेते हैं। उनके तने में छोटा बिल्कुल पतला सा पाइप डालते हैं और उससे पानी निकाल लेते हैं, ठीक है ना। आगे चलिए, यहाँ पर देखिए लिखिए, सब्जी जो जड़ों के रूप में खाई जाती है, जड़ों के रूप में क्या कहते हैं? मूली और गाजर, ठीक है ना। सब्जी जो तने के रूप में खाई जाती है, आलू और अदरक, आलू और अदरक तने के रूपांतरण है, ठीक है ना, ये आपको याद रखना। सब्जी जो पत्ते के रूप में खाई जाती है, पालक, मेथी, ठीक है ना, और भी चीजें पत्ते के रूप में खाई जाती हैं, ठीक है ना। पेड़, बरगद के पेड़ की क्या विशेषता है? देखिए, बरगद के पेड़ में शाखाएं हैं, सो जड़ें निकलती हैं जो नीचे जाकर पेड़ को सहारा देती हैं, इसलिए वह ज्यादा तक देर तक रहता है। पेड़ों की कटाई के लिए सरकारी दफ्तर से मंजूरी क्यों लेनी पड़ती है? पेड़ काटने के खिलाफ कानून है। किसके खिलाफ कानून है? पेड़ काटने के खिलाफ कानून है, इसलिए सरकारी दफ्तर से मंजूरी लेनी पड़ती है, है ना। तो जो भी रोड के किनारे के पेड़ हो, अपने पेड़ों को छोड़कर, ठीक है, ऐसा नहीं कि अपने पेड़ के लिए भी मंजूरी लेनी पड़े। अब देखिए, यहाँ से दीर्घ उत्तरीय प्रश्न स्टार्ट होंगे अपने। अपने आसपास पाए जाने वाले पांच पेड़ों के नाम लिखिए, जैसे जिन्हें नियमित रूप से पानी देने की आवश्यकता होती है, जिन्हें नियमित रूप से पानी देने की आवश्यकता नहीं होती। मैंने पांच से ज़्यादा लिख दिए हैं, जैसे गुलाब को अपन डेली पानी देते हैं, कनेर को देते हैं, गुड़हल को देते हैं, और यहाँ पर गेंदा भी लिख सकते हैं, और, और भी बहुत सारे पेड़ लिख सकते हैं। तो लेकिन पांच बोला था अपन ने, तो यहाँ पर तो मैंने और बहुत सारे लिख दिए हैं, जैसे नीम, बरगद, पीपल, बबूल, इनको पानी देने की आवश्यकता नहीं रहती है डेली, क्योंकि ये बहुत बड़े हो जाते हैं, ठीक है ना। अब क्या, पौधे के विभिन्न भागों को दर्शाता हुआ चित्र बनाइए। तो पौधे के विभिन्न भागों को दर्शाता हुआ मैंने यहाँ पर एक चित्र बनाया हुआ, जैसे यहाँ पर मैंने एक फूल बनाया हुआ है, यहाँ पर पत्ती बनाई हुई है, ये तना है अपना, और ये जड़ है, ठीक है ना। इस तरह से आप भी एक पौधा बना सकते हैं। तो इसमें अपन ने इसका पूरा सॉल्यूशन देख लिया। और ये देखिए प्रोजेक्ट कार्य कह रहा अपन से विभिन्न प्रकार की जड़ों के चित्र का एकत्र कर स्क्रिप्ट बुक या कॉपी में चिपकाएं या पौधे का नाम लिखें। तो आप चाहें तो ये कार्य कर सकते हैं। आसपास के इलाके से विभिन्न प्रकार के पौधों की जड़ें, जैसे घास की जड़ मिल जाएगी, गुलाब की जड़ मिल जाएगी, और बहुत से पौधों की जड़ें आपको मिल जाएंगी। तो सूखी जड़ें नहीं लेना, आप तीते पेड़ मत काटना, ठीक है ना। तो चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं। अब क्या करना है, आपको इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना है ताकि उनकी भी मदद हो सके। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।